Hello guys, welcome to my YouTube channel. दोस्तों देखिए मेरे पास एक इंडक्शन कुकटॉप जो है रिपेयरिंग होने के लिए आया है। दोस्तों चलिए इसमें जो है क्या फॉल्ट है आप लोग को एक बार जो है दिखा देता हूँ। दोस्तों कस्टमर का कहना है कि इसका जो है पावर ऑन करते साथ ही हमारा जो है एमसीबी जो है ट्रिप हो जा रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों एक बार जो है देख लेते हैं सीरीज लाइट में। तो गाइस देखिए हमारा जो है सीरीज बल्ब जो है ऑन हो जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब है दोस्तों अंदर में कोई शॉर्टिंग है, ठीक है। तो गाइस देखिए मैं इसको जो है ओपन कर चुका हूँ। चलिए दोस्तों स्टेप बाय स्टेप जो है इसको जो है किस प्रकार से रिपेयरिंग करते हैं मैं आप लोग को जो है सारा प्रोसेस बताऊंगा। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है जल्दी जल्दी से जो है ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों वीडियो को जो है लास्ट तक और ध्यानपूर्वक देखिएगा, तब जाके आपको जो है फॉल्ट जो है समझ में आएगा। और दोस्तों स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से जो है रिपेयरिंग करते हैं दोस्तों सारा प्रोसेस आपको जो है प्रॉपर जो है समझ में आ जाएगा। दोस्तों वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिए और ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है ओपन कर चुका हूँ। अब चलिए दोस्तों क्या करूँगा, अब इसका जो है एक बार दोस्तों मल्टीमीटर से जो है इसको जो है चेक करेंगे कि हमारा जो है फॉल्ट कहाँ पे है, ठीक है। दोस्तों क्या होता है बहुत अधिकतर केस में दोस्तों हमारा जो है रेक्टिफायर या तो आईजीबीटी चले जाने के कारण दोस्तों शॉर्ट हो जाता है, उस केस में ऐसा जो है फॉल्ट देखने को मिलता है। तो दोस्तों देखिए मैं इसको कंटिन्यूटी मोड पे जो है शो कर चुका हूँ। दोस्तों देखिए हमारा जो है कंटिन्यूटी मोड जो है शो हो रहा है, आईजीबीटी हमारा जो है शॉर्ट हो चुका है। दोस्तों देखिए इस पार से भी देखिए हमारा जो है पूरा आईजीबीटी जो है शॉर्ट हो चुका है। चलिए दोस्तों रेक्टिफायर को भी जो है चेक कर लेते हैं एक बार। तो गाइस देखिए हमारा जो है रेक्टिफायर जो है प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में है, ये जो है शॉर्ट नहीं हुआ है। तो चलिए दोस्तों क्या करूँगा मैं इसको जो है आईजीबीटी को देखिए मैं इसको बाहर निकाल चुका हूँ। चलिए एक बार जो है बाहर निकाल लेने के बाद जो है कंटिन्यूटी मोड पे जो है सेलेक्ट करके मल्टीमीटर को जो है एक बार इसको भी जो है दोस्तों चेक कर लेते हैं। तो गाइस देखिए हमारा जो है कंटिन्यूटी मोड जो है शो हो रहा है प्रॉपर। दोस्तों इसका मतलब है ये हमारा जो है आईजीबीटी जो है ख़राब हो चुका है। तो गाइस देखिए ये जो है मैं नया वाला जो है आईजीबीटी इसमें जो है लगाऊंगा, जो कि देखिए दोस्तों हमारा जो है सही है और जो है प्रॉपर रीडिंग जो है शो कर रहा है, ठीक है। दोस्तों चलिए मैं क्या करूँगा इसको जो है जल्दी जल्दी से दोस्तों इस पीसीबी में जो है इंस्टॉल कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसको जो है ऑन करके देखेंगे, ठीक है। दोस्तों अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी प्रकार इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे जो है अपलोड करते रहता हूँ। तो गाइस देखिए यहाँ पे जो है मैंने आईजीबीटी जो है लगा चुका है और दोस्तों अच्छा वाला जो है आईजीबीटी आपको जो है लगाना है, ठीक है। तो गाइस देखिए मैं जो है एक बार भी चेक करके दिखा लेता हूँ आप लोग को। देखिए हमारा जो है प्रॉपर जो है रीडिंग शो हो रहा है। चलिए दोस्तों मैं क्या करूँगा इसको जो है पैकिंग करके आप लोग को जो है एक बार दिखाता हूँ, ठीक है। तो गाइस देखिए मैं इसको जो है पैकिंग कर चुका हूँ। देखिए ऊपर का जो है हमारा जो है पैनल कनेक्टर भी जो है इसमें जो है कनेक्ट कर देता हूँ दोस्तों। उसके बाद जो है एसी इन करके आप लोग को दिखाता हूँ कि हमारा जो है प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है।
तो गाइस देखिए मैं इसको जो है लगा चुका हूँ हमारा जो है पैनल का जो है कनेक्टर। अब चलिए दोस्तों क्या करूँगा मैं जो है एसी इन करके आप लोग को दिखाता हूँ। दोस्तों हमारा जो है induction cooktop जो है ऑन होता है कि नहीं होता है एक बार जो है देख लेते हैं। तो गाइस देखिए हमारा जो है लाइट जो है आ चुका है इसमें, एक बार और देख लीजिए। देखिए दोस्तों हमारा जो है पावर जो है बिल्कुल आ चुका है और देखिए हमारा जो है ऑन भी हो जा रहा है। तो गाइस जो है वीडियो आपको जो है कैसा लगा आप जो है कमेंट करके अपनी राय जो है ज़रूर दीजिएगा। और दोस्तों लास्ट तक देखने के लिए आपका जो है बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।